Hello guys, welcome back to Premiere Essential. आज हम बात करेंगे mondayFX की फर्स्ट वीडियो में कि आप Premiere Pro में 3d text animate कैसे कर सकते हैं। So let's open Premiere Pro. So guys, सबसे पहले आपको अपनी टेक्स्ट लेयर इंपोर्ट करनी है। मैंने अभी फ़िलहाल के लिए लेगेसी टाइटल से टेक्स्ट क्रिएट करने के बाद इंपोर्ट कर लिया अपनी टाइमलाइन में। देन उसके बाद आपको इफेक्ट्स पैनल ओपन करने के बाद basic three D effect search करना है। उसके बाद आपको basic three D effect layer पे अप्लाई करना है। एंड देन जैसे आप इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल ओपन करेंगे आपको basic three D effect show हो जाएगा। बेसिक थ्री डी में हमें दो चीज़ की वैल्यू चेंज करनी है, एक टिल्ट की एक स्विल की। स्विल के वैल्यू को हम एनिमेट करेंगे एंड फिलहाल के लिए अभी हम टिल्ट की वैल्यू को चेंज करेंगे सिर्फ। तो स्विल की वैल्यू एनिमेट करने के लिए सिंपली मैं की फ्रेम सेट कर लेता हूँ। फर्स्ट की फ्रेम पे मैं अभी स्विल की वैल्यू सेवन रख लेता हूँ, seven degree, and last की फ्रेम पे minus twenty degree. And then अब मैं टिल्ट की वैल्यू को डिक्रीज करूँगा। अब आप वीडियो प्ले करके देख सकते हैं जो हमारा टेक्स्ट है वो as a three D animate होगा। बट इसे थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक देने के लिए हमें सिंपली इफेक्ट्स पैनल ओपन करने के बाद ड्रॉप शेडो इफेक्ट सर्च करना है and then apply drop shadow effect apply करने के बाद सिंपली हमें ड्रॉप शेडो में दो चीज़ चेंज करनी है, एक डायरेक्शन एंड एक डिस्टेंस। डायरेक्शन को हम एनिमेट करेंगे एंड डिस्टेंस को हम चेंज करेंगे। डायरेक्शन को हम एनिमेट इसलिए करेंगे क्योंकि जो हमारी टेक्स्ट की डायरेक्शन है वो चेंज हो रही है, क्योंकि हमें उसमें की फ्रेम सेट किए हुए हैं। तो डायरेक्शन चेंज करने के लिए सिंपली मैं फर्स्ट की फ्रेम पे शिफ्ट के साथ स्नैप करने के बाद स्टॉप वॉच पे क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं कि लास्ट की फ्रेम पे हमारी टेक्स्ट की डायरेक्शन है वो चेंज हो चुकी है। तो मैं अपनी शेडो की डायरेक्शन भी चेंज करूंगा एंड सबसे पहले आपको ओपेसिटी इंक्रीज करनी होगी। देन अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा शेडो है वो टेक्स्ट के साथ एनिमेट हो रही है। सिंपली अब हमें शेडो को कॉपी एंड पेस्ट करना है। कॉपी पेस्ट करने के लिए सिंपली आपको इफेक्ट सेलेक्ट करना है and control C for Windows and command C for Mac and then control V for Windows and command V for Mac. जैसे ही आप अपने इफेक्ट्स को पेस्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारे इफेक्ट्स कंट्रोल पैनल में दो ड्रॉप शेडो हमें शो होंगे। एंड देन अब हमें यहाँ पे कुछ भी इंक्रीज या डिक्रीज नहीं करना है सिवाय डिस्टेंस के। अब हमें डिस्टेंस मेंटेन करना है बस। जो हमारा प्रीवियस इफेक्ट था उसमें हमने डिस्टेंस फाइव रखा था। न्यू इफेक्ट में हम अपने डिस्टेंस को इंक्रीज कर देते हैं, लाइक मैं सिक्स कर देता हूँ। इसी प्रोसेस को आपको दो से तीन बार और करना है।
जब भी आप ड्रॉप शेडो को न्यू इफेक्ट अप्लाई करेंगे उसमें आपको अपने डिस्टेंस की वैल्यू चेंज करनी है। सो गाइज आप देख सकते हैं कि मैंने अपने ड्रॉप शेडो को फाइव टाइम अपने लेयर पे अप्लाई किया हुआ है एंड बेसिक थ्री को एक बार। इससे ये होगा कि जो हमारी ड्रॉप शेडो है वो मल्टीपल टाइम इंक्रीज होती जा रही है। देन अब आप अपनी वीडियो को प्ले करके देख सकते हैं। आप अपनी प्रोजेक्ट विंडो को फुल व्यू मोड में भी ओपन कर सकते हैं। उसके लिए आपको टिल्ट बटन प्रेस करना होगा। देन अब मैं अपनी वीडियो को प्ले करके देख लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि जो हमारी शेडो है वो हमारे टेक्स्ट के साथ एनिमेट हो रही है एंड जो हमारी ड्रॉप शेडो है वो एक तरीके का फेक थ्री इफेक्ट क्रिएट कर रही है। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट मंडे हम बात करेंगे मास्क ट्रैकिंग के बारे में कि आप Premiere Pro में मास्क ट्रैकिंग कैसे कर सकते हैं। Good bye for today and thanks for watching Premiere Essential.